दोस्तों, भारत और पाकिस्तान के बीच अब तक चार बड़े युद्ध हो चुके हैं और गर्व की बात यह है कि इन चारों युद्धों में पाकिस्तान को हार का सामना करना पड़ा। भारत और पाकिस्तान के बीच पहला युद्ध 1947-48 में कश्मीर के कब्जे को लेकर हुआ था। इसके बाद 1965 में, फिर 1971 में और फिर 1999 में कारगिल की लड़ाई हुई थी। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको पाकिस्तान द्वारा भारत के खिलाफ चलाए गए operation gibraltar के बारे में बताऊंगा। दरअसल भारत के मुसलमानों में ऐसी मान्यता है कि कश्मीर में हजरत दरगाह में पैगंबर मोहम्मद का बाल रखा हुआ है। इसी बाल के गायब होने की खबर से कश्मीरियों में रोष था और इसी रोष का फ़ायदा उठाने के लिए पाक ने उनको भारत के खिलाफ भड़काने के लिए करीब 5000 सैनिकों को कश्मीर के लोगों के साथ सादा भेष में रहने के लिए भेज दिया था। ये सैनिक आम नागरिक बनकर कश्मीरियों के साथ रहने लगे थे और उनको भारत के खिलाफ जिहाद छेड़ने के लिए भड़का रहे थे। इस ऑपरेशन को पाक सेना का major general Akhtar Hussain Rizvi command कर रहा था। दोस्तों, दरअसल पाकिस्तान operation gibraltar के माध्यम से कश्मीर में अशांति फैलाकर उस पर कब्जा करना चाहता था। जिब्राल्टर स्पेन के पास एक छोटा सा टापू है। जब यूरोप जीतने के उद्देश्य से अरबी सेना पश्चिम की ओर चली तो जिब्राल्टर ही उनका पहला पड़ाव बना था, जिससे निकलकर उन्होंने पूरे स्पेन पर जीत दर्ज की थी। मिलिट्री ऑपरेशन का नाम जिब्राल्टर रखना बताता है कि पाकिस्तान को लगता था कि अगर एक बार जिब्राल्टर यानी कि कश्मीर पर उसने जीत दर्ज कर ली तो पूरे स्पेन रूपी भारत पर भी अधिकार कर लेगा। सूत्रों के मुताबिक पाकिस्तान ने operation gibraltar की प्लानिंग 1950 के आसपास से ही शुरू कर दी थी, लेकिन वह इसे अंजाम तक पहुंचाने के लिए सही मौके का इंतजार कर रहा था। इस ऑपरेशन को उस समय पाकिस्तान के विदेश मंत्री जुल्फिकार अली भुट्टो का समर्थन प्राप्त था। इस ऑपरेशन के लिए पाकिस्तान ने लगभग चालीस हजार सैनिकों को विशेष रूप से ट्रेनिंग भी दी थी, जिनका मकसद घुसपैठ से हमला करना था। सेवानिवृत्ति पाकिस्तान जनरल अख्तर हुसैन मलिक के शब्दों में, हम इस ऑपरेशन के माध्यम से कश्मीर समस्या को हमेशा के लिए ख़त्म करना चाहते थे, हालांकि हम भारत से युद्ध नहीं चाहते थे। इस काम को अंजाम देने के लिए पाकिस्तान ने पहले ज़मीनी कार्य, खुफिया जानकारी जुटाने के लिए और घुसपैठ करने के लिए सीमा की पहचान करने के लिए पहले ऑपरेशन नुसरत भी चलाया था। अगस्त 1965 के पहले सप्ताह में तीस हज़ार से चालीस हज़ार के बीच की संख्या में पाकिस्तानी सैनिक ने भारतीय सीमा में घुसना शुरू कर दिया था।
इनका लक्ष्य कश्मीर के चार ऊंचाई वाले इलाकों पीर पंजाल, गुलमर्ग, उरी और बारामूला पर कब्जा करना था, ताकि यदि भारी लड़ाई छिड़े तो पाकिस्तान की सेना ऊपर बैठकर भारत की सेना के दांत खट्टे कर सके। इन सैनिकों को पाकिस्तान ने जिब्राल्टर फोर्स सीक्रेट नाम दिया था। operation gibraltar बुरी तरह से विफल साबित हुआ क्योंकि आम कश्मीरियों ने खुद भारतीय सेना को सीमा पार से आए पंजाबी बोलने वाले सैनिकों की जानकारी दी थी। स्पेशल फोर्स पैरा कमांडो को पाकिस्तानी घुसपैठियों को तलाश कर मारने या पकड़ने का जिम्मा मिला था। पैरा कमांडो को एयरलिफ्ट कराने की जिम्मेदारी एयरफोर्स को दी गई थी। भारत के जांबाज सैनिकों ने बहुत बड़ी संख्या में घुसपैठियों को पकड़ लिया, लेकिन पाकिस्तान ने भारी तोपों से गोलीबारी शुरू कर दी थी। इस प्रकार यह operation gibraltar ही 1965 के भारत पाक युद्ध की वजह बना था। 1965 में भारत पाक युद्ध द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से टैंकों के माध्यम से लड़ा गया सबसे बड़ा युद्ध था। इस युद्ध में भारत के सैनिकों ने पाकिस्तान को इतना बुरी तरह खदेड़ा कि पाकिस्तान के सैनिक 20 टैंकों को चलती हालत में छोड़कर भाग गए थे और भारत की सेना लाहौर के ठीक बाहर तक पहुंच गई थी। लेकिन इस युद्ध समाप्ति के लिए पूर्व प्रधानमंत्री और पाकिस्तान के राष्ट्रपति अयूब खान और भारत के पूर्व प्रधानमंत्री श्री लाल बहादुर शास्त्री जी ताशकंद गए थे और वहां पर ताशकंद समझौता हुआ था, जिसमें भारत ने पाकिस्तान को उसके जीते हुए इलाके वापस लौटा दिए थे। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।